हे एवरीवन, अस्सलाम वालेकुम, welcome back to my YouTube channel. तो ये बहुत ही यूनिक और बहुत ही मज़ेदार रेसिपी है। तो बहुत लोगों को शिकायत रहती है कि ये कैसे बनेगा और कैसे इसमें क्या चीज़ें इंग्रेडिएंट्स डलेगी, बहुत लोग नहीं बना पाते। तो मैंने सोचा क्यों नहीं ये रेसिपी शेयर किया जाए। बिल्कुल ये मटन चाप है और मटन चाप के लिए आपको ना तो आप देख सकते हैं इस तरीके का पीसेस आपको लेना पड़ेगा। थोड़े बड़े बड़े पीसेस हों आपके, छोटे पीसेस ना हों। तो ये गोश्त मैंने आपने ताज़ा गोश्त का भी बना सकते हैं। ये गोश्त मैंने उबाल के रखा था तो उसका मैं बना रही हूँ। ताज़े गोश्त में भी बिल्कुल आप इसी तरीके से बनाएं, बिल्कुल भी कुछ भी चेंजेस ना करें। बिल्कुल ये गोश्त गला हुआ नहीं है, बस थोड़ा सा उबाल के मैंने रखा था ताकि ये ख़राब ना हो। तो फिर मैंने इसमें थोड़ी सी दही डाली है। आप फिर fresh cream भी डाल सकते हैं। तो जिसके पास fresh cream ना हो वो दही भी डाल सकता है। तो उसके फिर मैंने थोड़े से red chilli तीखी वाली डाली है और पाउडर और coriander powder मैंने डाला है इसमें और थोड़ी सी kasuri methi डाली है। इन सभी को डालने के बाद फिर मैंने मसाला तैयार कर लेना है। ज़ीरा डाला है, मिर्च डाला है और ये है सबसे मेन इंग्रेडिएंट्स posta Dana. Posta Dana मैंने डाला है तकरीबन आप देख सकते हैं ये जो कैप है ना, इस कैप में भर के दो कैप मैंने डाले हैं। और इसके बाद मैंने ये kaju डाला है। आपके पास अगर kaju नहीं है तो आप जो खरबूजे का बीज होता है ना, आप उसको यूज़ कर सकते हैं। और इन सब में थोड़ा सा पानी डाल करके इसको अच्छे से आपने पीस लेना है। एकदम बारीक पीसना है, बिल्कुल भी लंग्स ना रहे इसमें। पीसने के बाद मैंने इसमें ऐड कर दिया है इसको, इन सभी चीज़ों को। ऐसे में ही खुशबू बहुत अच्छी आने लगती है। उसके बाद मसाले तैयार करना है। तकरीबन मैंने एक लहसुन को अच्छे से धो लिया और ले लिया है और इतने बड़े मैंने अदरक के टुकड़े लिए, इन सभी को मैंने डाल देना है। अदरक लहसुन का टेस्ट भी इसमें बहुत अच्छा आता है। जो मसाले हैं ना इसके बहुत ही डिफरेंट होते हैं और बहुत ही इजी होते हैं। फिर मैंने इस साइज़ के, मीडियम साइज़ के मैंने एक onion लिए हैं, उसको भी स्लाइस में आपने कट कर लेना है ताकि आपके जो मसाले हैं वो अच्छे से पिस जाएं। फिर उसके बाद मैंने इसमें देख सकते हैं पानी डाल करके मैंने इसको पीस लेना है। तो मैंने इसमें मिर्च नहीं डाला था, हरी मिर्च का यूज़ मैंने नहीं किया था, तो बाद में मैंने डाल के इसको अच्छे से पीस लिया था। तकरीबन मैंने दस हरी मिर्च लिए थे क्योंकि मिर्च मेरी बहुत तीखी थी तो मैंने दस ही लिए हैं। अगर आपको तीखा ज़्यादा पसंद है तो और भी यूज़ कर सकते हैं, कम है तो आप क्वांटिटी कम कर सकते हैं। इन सभी मसाले को मैंने डाल दिया है और जो आपके जार में थोड़े से मसाले लगे हों तो उसमें पानी डाल करके अच्छे से इसमें निकाल लें। तो आपने इसको अच्छे से हाथों से मिलाना है क्योंकि गोश्त है, बड़े टुकड़े हैं तो आप हाथ से नहीं मिलाएंगे तब तक ये अच्छे से नहीं मिलेगा। फिर सबसे एक लास्ट इंग्रेडिएंट्स मैंने, मैं इसमें भूल गई थी, तो इसमें लेमन का जूस आप डालें और एक लेमन काफ़ी है इसमें और अच्छे से मिक्स कर लें। इस टाइम में आपने चेक करना है, अगर आपके नमक कम है तो आप नमक इस टाइम डाल सकते हैं।
और पहले मैंने नमक डाले थे और भी मैंने, मुझे कम लगा तो मैंने और डाल दिया। थोड़ा सा आपने वेजिटेबल ऑयल का यूज़ करना है, मस्टर्ड ऑयल का यूज़ ना करें क्योंकि वेजिटेबल ऑयल हल्का यूज़ करें। और क्योंकि आपने इसमें fresh cream भी डाला है, दही भी डाला है तो उससे जो ऑयल यूज़ होते हैं ना तो वो ख़ुद ब खुद बहुत ज़्यादा हो जाते हैं। उसके बाद आप देख सकते हैं कुछ ही देर बाद बिल्कुल आपने इसे फ्लेम लो पे पकाना है ताकि आपके गोश्त अच्छे से अंदर तक पक जाए। बिल्कुल इसमें देख सकते हैं किस तरीके का उबाल आ गया और इतनी अच्छी खुशबू आ रही थी ना और ये अभी पका नहीं है तो मैंने इसे ढक कर और थोड़ा सा पकाना है। बिल्कुल इसको एकदम धीमी आंच पे पकाएँ, आप आप आँच को बिल्कुल भी तेज़ ना करें। आप देख सकते हैं ये बिल्कुल गल चुका है और मैंने फ्लेम को ऑफ़ कर दिया और इसका टेक्सचर देखिए कितना ज़बरदस्त आया है। जितने भी मसाले थे एकदम सूख चुके हैं, हल्की ग्रेवी आपको रखना है क्योंकि इसमें सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ होती है ना, आपने फ्राई करके इसको खाना है। फ्राई करके आप ऐसे भी खा सकते हैं, वैसे भी बहुत टेस्टी लगता है, लेकिन आप अगर इसको फ्राई करके खाएँगे तो इसका टेस्ट दुगना हो जाएगा। आपको ऑयल में बिल्कुल भी फ्राई नहीं करना है क्योंकि इसमें ख़ुद ब खुद ज़्यादा ऑयल रहते हैं। थोड़े से मसाले में इसको, इसके ख़ुद के मसाले में आपने इसे पकाना है और जब ब्राउनिश टाइप में हो जाए ना तो आप देख देख सकते हैं मैंने मसाला भी डाला है। ब्राउनिश टाइप में हो जाए ना आप तो अलट पलट के इसको अच्छे से पका लें। बाकी जो बचे हुए थे मैंने इसको एयर टाइट कंटेनर में रख दिया क्योंकि फ्रिज में रखने से फ्रिज की स्मेल भी आ जाती है कभी कभी तो आपने इसे एयर टाइट कंटेनर में रख के तकरीबन आप एक महीने इसको यूज़ कर सकते हैं अच्छे से। और बिल्कुल भी आपने इसको जब भी निकालें तो आप स्पून वगैरह से निकालें, हाथ से ना निकालें, अदरवाइज़ आपको एक हफ़्ते में फिर ख़त्म करना पड़ेगा। अगर ऐसे आप ध्यान से रखेंगे तो तकरीबन आप एक मंथ तक तो आप इसे खा ही सकते हैं गर्म कर कर के। आपने इसी तरीके से इसको फ्राई कर लेना है, दोनों साइड से गोल्डन ब्राउन हो जाए। तो इस तरीके से देख सकते हैं गोश्त भी एकदम गला हुआ है और आप इसे रोटी या दाल चावल जिस किसी के साथ भी या पराठे के साथ भी खाना चाहेंगे, इतना ज़बरदस्त लगता है ना गाइस, बहुत ही उम्दा लगता है इसका टेस्ट। मैंने दोनों साइड से अलट पलट के इसको अच्छे से बखूबी पका लिया था, आप देख सकते हैं बिल्कुल कलर चेंज हो गया है इसका। तो मैंने इस स्टेज पे इसको बंद कर देना है। आप देखिए मैंने आपको पलट के फिर से दिखाना है। ये देखिए कितना ज़बरदस्त ब्राउन कलर का हो गया है। सारे पीसेस बहुत ही अच्छे तरीके से हो गए। आपको जितना खाना है जिस टाइम आपने निकाल के फ़ौरन फ्राई कर लेना है और उसके बाद खाना है। मैंने आपको सर्व करके दिखाना है। ये देख सकते हैं कितना ज़बरदस्त पीसेस इसके अगर बड़े बड़े हो ना तो बहुत ही मज़ेदार के ये बनते हैं, क्योंकि चाप के पीसेस हमेशा बड़े होते हैं। आपने छोटे पीसेस में बनाएँगे तो ये जल्दी गल जाएँगे और पीसेस आपके पता भी नहीं चलेंगे।
पकते पकते बिल्कुल ही घुल जाते हैं। तो इस तरीके से आपने बड़े पीसेस लेना है और बनाना। आप ज़रूर ये ट्राई करें रेसिपी, बहुत ही उम्दा, बहुत ही टेस्टी रेसिपी है ये और बहुत ही गजब का लगता है। थोड़ा सा मैंने onion के साथ इन्हेंस किया है और बारीक कटे हुए अदरक के साथ और ऊपर से लेमन आपने डाल के खाना है। रोटी के साथ ये ज़बरदस्त लगता है, नान के साथ भी आप खा सकते हैं, पराठा के साथ भी आप, आपको जिस किसी के साथ मन करता है आप उसके साथ खाएं। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक शेयर लाजमी करिएगा। Thank you, enjoy it.